नमस्कार मैं आलोक सुक्ला स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने आउनलाइन संस्थान परिक्षाप्लस में कैसे हैं सभी अभी UPSC के द्वारा BCG technician का भी syllabus वा पैटर्न जारी कर दिया गया है इससे पूर्ब में लगातार consecutive दो दिन में 9 सप्तमबर 10 सप्तमबर और आज 11 सप्तमबर लगातार तीनो दिन अब UPSC के वल एक काम कर रहे हैं कि भाईया सबका syllabus बता दो चलो कम से कम देर आए दुरुस्त आए लेकिन ये बहुत देर कर दिये हो बच्चे और लेडी कुछ ऐसे विग्यापन भी है जो PT 2022 से हैं और अब आप जाके उनका क्या दे रहे हो अब आप उनका syllabus pattern दे रहे हो बच्चा कहां जाएगा बच्चा तो फिर यहीं बोलता है ठीक है सर हम तो चुपचाप बैठे है और अब हम लोग 2022-27 में बताएंगे कि इंतजार करने का फल क्या होता है और ऐसे जब impatient हो जाते है जब धैर होता है तब कैसे decision लिया जाता है ये तो बच्चा ही बताएगा खेर चलिए देखते हैं इसका क्या है आज का जो आपका BCG technician का आया है अगर आप यूप टेबले सी आप यहां पर देखेंगे ये डेट है और इस बार जो 255 पद आपके किसके निदेशाले की तरफ से है ना कौन से निदेशाले चिकस्ता यहां स्वास्त सेवा निदेशाले 255 पद आपके आये थे इसके सापेक्ष में आपका क्या दे दिया गया है syllabus और पैटर्न दे दिया करेंगे और 65-30 के रेशियो पे मतलब अगर आप उत्तर प्रदेश देखोगे तो उत्तर प्रदेश 20 प्रशन 20 नंबर का है और कंप्यूटर ये हम सूशना पद जगोगी 15 कोशन 15 नंबर का है मतलब 35 आपका यहां पे हो गया और ऐसे ही अगर हम लोग बात करें किसकी ऐसे ह हम लोग बात करते हैं बाकी पार्ट के तो इन्हों ने क्या किया है भाग एक को आठ पार्टों में डिवाइड किया है और इसका जो आपका है भाग एग यह आपका 65 है तो 65 और 35 के रेशियो में 100 प्रशन 100 अंक 120 मिनिट और 1 फोर्थ क्या है निगेटिव है एक बार इसे मे ध्यान से देखेंगे क्या क्या पूँचा गया है तो 65 में जो इसने क्या पूँचा है 65 कोशन में बात किया जाए तो आपका जो सिलेबस है वो आपके बोल सकते हो की ग्रेट से संबंदी थे या आपके ट्रेड से संबंदी थे आप ऐसे बोल सकते हो कि 6 रोग TB और Bacillus क्य जो ग्यूरिन होता है ये तो वही बात हो गया उसको ओपन करके लिख दिया BCG लिख दिया का परिचे BCG क्या होता है लोग के बारे में है उसके बाद प्रशन दो है पुल्मरी और एक्स्टा पुल्मरी दोनों प्रकार के 6 रोग का निदान कैसे किया जाता है 10 नंबर का TB के बारे में समुदाइक धारना क्या है इससे आपसे कोशन पूचेगा TB का इलाज आपका 10 कोशन का है ये पूचेगा 10 नंबर का और 6 रोग के 7 साहवरती बीमारियां 5 कोशन 5 नंबर का महतपूर दिसानिल देश जो सरकार की दिसानिल देश योजनाए है इनके बारे में 10 पास्त जो गद्विधियां ये 10 है और राष्टिये 6 रोग उन्मोलन कारिक्रम NTP द्वारा निगरानी 5 कोशन 5 नंबर का पूचा जाएगा तो देखा जाए तो सिलेबस बहुत बड़ा नहीं लग रहा है लेकिन यहाँ पर एक समस्या आती है मैं आपको बता दू बच्चो कोशन की वर एक टॉपिक से घूमा घूमा के पूचाया वो है BCG अब कोई 6 रोग हो गया 6 रोग के बारे में ज़्यादा जानकारी पढ़ लेगा 6 रोग के इतिहास के बारे में पढ़ लेगा 6 रोग की जो सिम्टम होते हैं क्योंकि यह BCG टेक्निशिन है तो 6 रोग वही TB ह होता है और यह किसके कारण होता है यह BCG जो तीन अलग अलग साइंटिस्ट थे इनके नाम पर पढ़ा है तो भाई इसमें बहुत जड़ा डेप्त में पढ़ने को कुछ है नहीं कोई क्या PhD कर लेगा इस पर कितना PhD कर लेगा अब रही बाद तो प्रशन कहां से जादा बने लेगा आपने इतना सिलेबस को घुमा चुमा के बना दिया वाई टीबी का इलाज यहीं पे आ जाएगा पहले में अपर मरे और एक्ट्रा पढ़ने दोनों प्रकार के जो 6 रोग होते हैं यह भी टीवी के रोग में ही आ जाएगा तो यह तो मेरे ख्याल से एक एक पेराग लेकिन अब उसी 50 पीज में 65 नंबर कैसे पूछेगा तब यूपी ट्रिबल सी क्या करता है उल्टे सीधे प्रश्ण बनाना इस्टार्ट कर देता है तो जो भी परिक जो पैटर्न बना रहे हैं जो सिलेबस बना रहे हैं उनसे अनुरोध मेरा यह है कि आप लोग थोड़ा में वो कुछ टॉपिक दे दी हैं अब संस्थान तो परिसान हम इस कंटेंट में देख्या दें और बच्चा सेटिस्फाई नहीं हम पढ़े तो हमारा इतना पूरा नहीं है कि और 50 पेज में 65 नंबर आ कैसे जाएगा तो भाई जो पेपर बनारो पैटर्न थोड़ा सा आप इसे ओपन करके दू इन्होंने सिलेबस में क्या रखा है इस चीज को देख लेते अब आप सिलेबस के किक पॉइंट को देख लोगे भारत और बिस्तो के संबद में 6 रोग के बोज की महामारी विज्ञान उसके बाद 200 टीबी दीवास और इसकी थीम बाई जाद यह कितने यह जो इन्होंने सिलेबस बना दिया का मनाया जाता है और इसकी थीम क्या है हर साल का जाद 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 5 साल का याद कर लोगे पांच मिनट की टॉपिक है उसके बाद राश्ट्रिय चैरोग उन्मोलन का रिक्रम में 2025 तक TB उन्मोलन लक्षे यह थोड़ा सा रिपूर्ट इंडेक्स देखना होगा TB बेक्टीरिय की आकरती विझ्यान यह थोड़ा सा ऑकरती विझ्यान थोड़ा सा प्रशार का तरीका प्रशाषन का बैक्सिन सरर्शन और ब adapन अर्प्रशाषन का तरीका उस चैरोग में इसका और फिर आपका पेलंग और एक्ष्टरा पंग मरी सब्सक्राइब का डिजीज हो गया यहां से पूछ लिया यह चोटी सी टॉपिक तीसरे में बोले टीवी के बारे में आम मिथक जो अउधार आए हैं भारत में चैरों की रोक्थाम और टीवी निवारक चिकत्सा में समुदाए और विभागों की भूमिका यह भाई इस वाले पॉइंट में आपने कबर कर दिया है कि भारत और विसुमें समद्में चैरों के बोज की महामारी विज्ञान इसी में ही क्या आ जाएगा इसी में यह टॉपिक इंक्लिूड हो जाएगा बच्चा ही से पढ़ लेगा तीवी का इलाज ड्रग सेंसिटिव और ड्रग पतिरो ठीक है इनके साथ जो बीमारिया हो जाती है जैसे HIV हो गया ठीक है इम्यूनो क्या लिखा हुआ इम्यूनोस प्रेसेंट दवाओं का पर मरीज का पता नहीं क्या है है यहां पर उसमें मरीज मरीज पर असर ऐसा करके होना चाहिए चलो यह आपसे पूछा है महत्पूर दिसन अस्तांतरण उप्चार पर टीवी मामले के संपर का पता लगाना उप्चार समर्थक द्वारा दी अगई दवाएं निक्षय मित्र जो है इनके बारे में द्वारा टीवी मरीजों का अपनाना प्रतिकूल ड्रक की निगरानी इलाज सुरू होने से लेकर इलाज पूरा होन संखेतक यह सारी चीजे हैं तो भाई यह आपका सिलेबस कोई मैं बोलूँगा कि 25 डंबर कोई बहुत जादा नहीं है लेकिन फिर भी टीम आपके लिए पुरा परिक्षा प्लस तीम आपके लिए प्रयास करेगी एक बहतर से बहतर कंटेंट आपको दे दिया जाए जिससे सबसेम हैं और ऐसे ही बात करें उत्तरपदेश का भी सिलेबस आपका जैसे बाकी में हैं वैसे ही सेम हैं कुछ अलग नहीं है तो लगबख कंप्यूटर और आपका उत्तरपदेश सेम हैं मैं इसलिए बोलता हूं कि अगर आप यूपी ट्रिपल सी की किसी मुख परिक्षा के तैयारी कर लो तो आप यूपी और कंप्यूटर तो बहुत अच्छे मजबूत कर लो क्योंकि इस वाले पार्ट में क्या पूछ ले क्या सिलेबस हो कितना समय दे किसी को नहीं पता है तो जब भी आपकी मुख परिक्षा का फॉर्म आए आप लोग कंप्यूटर और यू अभी BCG Technician का एक बार मैं देख लेता हूँ अगर हमारे पास information हो BCG Technician का तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितने आए हैं जो कल हम लोग देख रहे थे ना उसमें कि किस के साफेक्ष में कितने फॉर्म पड़े हैं ठीक है उससे एक बार देख लेते हैं यह आपक अभी BCG Technician का उसके बाद यहां पर देख लेते हैं अभी BCG Technician का नहीं दिया हुआ है अभी अन्ता होमोप्रतिक भेजजिक का उसके बाद यहां पर देखे यह तो पीटी दो जानकारी नहीं है अगर किसी के पास कोई जानकारी हो कि तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजेगा बट फिर भी अगर यहां पर जानकारी होती तो बता देता कि लगभग कितना अगर पीटी 2020 पे देखा जाए तो पीटी 2030 पे अभी किसी का इन्होंने निकाला नहीं है बट फिर भी अगर देखो होमोप्रतिक बेजिक में 1213 हैं ऐसे बीसीजी टेक्नीसिन में बहुत जादा अगर मान लिया जाए तो बहुत जादा आए होंगे तो पांस से साथ अजार जोने बच्चे एपलाई किये हैं लगबग सारे बच्चों के चुने जाने की चांसेस है तो सारे बच्चे मनलब की पीटी का कटाओ न्यून तम जाएगा दस बारा नंबल जाएगा अगर फॉम के आवेदन बहुत कम रहेंगे इसमें सारे बच्चे तयारी कर दो तो अब इसमें मिलेंगे और परिक्षाप्लस डाउनलोड के लिजगा धन्यवास सबीगा